हेलो फ्रेंड्स, हमारी psychology kipathshala का कल वाला टॉपिक मतलब कि नॉर्मल एंड abnormal behaviour, कल इस नॉर्मल एंड abnormal behaviour की जो फिल्म बनी थी उसका पार्ट वन था और आज हम पार्ट टू समझने वाले हैं। यदि आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो पहले जाकर पार्ट वन देखिए और फिर ये पार्ट टू देखिए, क्योंकि ये दोनों फिल्म कहीं ना कहीं कनेक्टिविटी में बनी हुई है, तभी आपको समझ में आएगा आज का टॉपिक। लेकिन यदि आपने पहला पार्ट देख लिया है तो दूसरा पार्ट जरूर देखिएगा, क्योंकि इसमें कोई भी रिपीटेशन नहीं है, बिल्कुल नया और नए तरीके से हम एबनॉर्मल नॉर्मल behaviour को समझने की कोशिश कर रहे हैं। कल अगर रिवाइज किया जाए तो कल तीन बातों की चर्चा हुई थी, cultural values, gender differences and age differences, कि इनके आधार पर हम नॉर्मल abnormal behaviour को कैसे जज करते हैं। यह तो ऐसी बात थी कि जहां पर हम लेमैन के रूप में बात कर रहे थे, लेकिन जब साइकोलॉजिस्ट बात करते हैं तो कुछ ना कुछ ठोस बात करते हैं। साइकोलॉजिस्ट बात करते हैं तो कुछ तर्क, तथ्य और प्रमाण से बात करते हैं। तो साइकोलॉजिस्ट ने क्या कहा कि नॉर्मल abnormal behaviour को हम कैसे डिफरेंशिएट करें, तो फिर साइकोलॉजिस्ट के फोर क्राइटेरिया हैं, मतलब कि चार कसौटियां हैं, चार मापदंड हैं, आप कुछ भी समझ लें, या चार प्रिंसिपल हैं, उनके आधार पर आप आज एबनॉर्मल नॉर्मल behaviour को समझेंगे। मैंने क्या कहा कि क्राइटेरिया हम समझने वाले हैं और टोटल फोर क्राइटेरिया है। तो नंबर वन बात करते हैं, इसको कहते हैं criteria of statistical infrequency, criteria of statistical infrequency, सांख्यिकीय अबारंबारता की कसौटी। यहां पर हम, मैंने क्या कहा था, साइकोलॉजिस्ट कुछ टेक्निकल बातें करते हैं, साइकोलॉजिस्ट हवा में बातें नहीं करते हैं, साइकोलॉजिस्ट तर्क, तथ्य और प्रमाण पर बातें करते हैं। तो सबसे पहली बात कही कि हम स्टैटिस्टिकल इनफ्रीक्वेंसी, मतलब कि स्टैटिस्टिक्स के एक प्रिंसिपल के आधार पर हम ये समझें कि ये नॉर्मल behaviour है या एक abnormal behaviour है। तो इसके लिए यहां पर मैं एक कर्व बनाता हूं, यहां पर मैं एक बेल शेप का एक कर्व बनाता हूं, ये आपको दिख रहा होगा। और इस बेल शेप के कर्व को हम कहते हैं एनपीसी। शॉर्ट फॉर्म में लिखा है कि नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व, या हम इसको नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व भी कहते हैं।
और स्टैटिस्टिक्स का ये जो सिद्धांत है ये बहुत ही फेमस है, क्योंकि ये सिद्धांत ये कहता है कि यदि एक ग्रुप की, मतलब कि अगर हम पूरे संसार की पॉपुलेशन को 100 मानकर चलें, तो ये प्रिंसिपल कहता है कि 68, मतलब कि 100 में से 68, या आप कहें कि 68% लोग एक जैसे होते हैं किसी भी स्तर पर। मैं अगर आप किसी क्लास में बैठे हैं, मान लीजिए आपके 30 लोग हैं, 30 स्टूडेंट हैं, और मैं आपके चिंता का मेजरमेंट करना चाहता हूं, मैं आपके ऊपर चिंता का क्वेश्चनर अप्लाई करता हूं। अब जो चिंता का जो स्तर निकल कर आएगा ना 30 लोगों का, तो आप ये देखेंगे कि 30 लोग में से 68%, अब आप कैलकुलेट कर लें कि 30 का 68% कितना होता है, तो वो 68% लोग लगभग एक जैसे होंगे। और बाकी के जो 32% बचे वो क्या होगा, वो इस 68% से थोड़े इधर की तरफ चले जाएंगे, थोड़े इधर की तरफ चले जाएंगे। मतलब कि मैं चिंता की बात कर रहा था, तो जो थोड़े बहुत लोगों का चिंता बहुत ज्यादा हाई होगी और थोड़े बहुत लोगों की चिंता बहुत ज्यादा लो होगी, या कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिसमें चिंता बिल्कुल भी नहीं होगी। अब इसको इस कर्व पर समझते हैं। ये एक बेल शेप कर्व है जिस इसका नाम है normal probability curve. Normal probability curve की विशेषता होती है कि ये बेल के शेप का होता है। दूसरी चीज, ये जो आपको किनारे दिख रहे होंगे ना, ये, ये किनारे मतलब कि ये जो दोनों लाइन, ये बेस लाइन और ये वाली लाइन, और दूसरा इधर भी बेस लाइन है ऊपर वाली लाइन, ये लाइन किनारे तक आप कितना भी लंबा जाते जाएं जाते जाएं, लेकिन ये एक साथ मिल नहीं सकती। ये इसकी विशेषता है कि ये दोनों लाइन इधर से नीचे से मिलेंगी नहीं, ये दोनों लाइन उधर आगे जाती जाएंगी लेकिन मिलेंगी नहीं। अब ये प्रिंसिपल क्या क्या काम करता है, देखिए इस प्रिंसिपल में ये क्या है, ये एक बीच की लाइन है, मतलब ये कि मिडिल पॉइंट है, एक सेंटर पॉइंट है, और इस सेंटर पॉइंट के 1, 2 और 3, हम इधर 3 निशान बना रहे हैं, ये इधर 1, 2 और 3, मतलब कि इस सेंटर पॉइंट के 3 मैंने इधर निशान बना दिए और 3 मैंने इधर निशान बना दिए। यहां पर इस 3 जो निशानों का अर्थ क्या है, यहां पर इसको मान लेते हैं प्लस वन, इसको मान लेते हैं प्लस टू, इसको कर देते हैं प्लस थ्री। इधर की बात करें तो इसको माइनस वन, इसको प्लस माइनस टू और इसको माइनस थ्री। अब अगर इसको थोड़ा सा और एक्सप्लेन किया जाए तो मिडिल लाइन से plus one, plus two, plus three हमने इस तरह से डिवाइड कर दिया, और मिडिल लाइन से माइनस की तरफ minus one, minus two, minus three.
अब ये कहेंगे कि साहब क्यों बांटा, ये देखिए साहब प्रिंसिपल है, मतलब प्लस वन का मतलब यहां पर है plus one sigma, plus two sigma, plus three sigma. इस कभी भी नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व को plus one sigma, plus two sigma, plus three sigma इस तरीके से, और इधर लेफ्ट की तरफ या आप राइट की तरफ जो भी आप मान लें, minus one, minus two, minus three, मतलब कि पूरे के पूरे नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व को टोटल सिक्स सिग्मा में, प्लस के थ्री सिग्मा और माइनस के थ्री सिग्मा में डिवाइड कर दिया। अब क्या होगा, अब यह होगा कि ये प्रिंसिपल ये कहता है कि प्लस माइनस वन सिग्मा, मतलब कि प्लस वन सिग्मा से लेकर माइनस वन सिग्मा के बीच जो भी लोग हैं, मैं इसको एक लाइन यहां पर खींच देता हूं, ये है माइनस वन और ये है प्लस वन। अब ये मिडिल लाइन, इस मिडिल लाइन के ये वाली लाइन कौन सी है, ले-, लेफ्ट वाली लाइन माइनस वन की है, मेरे लेफ्ट की बात कर रहा हूं, और इधर से ये वाली लाइन प्लस वन की है। तो इन दोनों के बीच जितने भी केसेस होते हैं, केस मतलब जितने भी लोग होते हैं, उनकी वैल्यू होती है 68% के आसपास। 68% के आसपास मतलब कुछ पॉइंट्स में अंतर होता है। तो ये बताएं कि अड़सठ परसेंट लोग, 68% लोग क्या है, नॉर्मल है। अब थोड़ा सा और कैलकुलेट कर लेते हैं, थोड़ा मैथमेटिक्स दिमाग पर थोड़ा सा जोर डाल देते हैं। अब 100 में से 68 हटा दें तो कितने बचे, 100 में से 68 हटाएंगे तो बचेंगे 32%। तो 32% का मतलब क्या है कि साहब 16% इधर की तरफ होंगे माइनस प्लस की तरफ, और 16% माइनस की तरफ होंगे। बात तो सीधी सीधी है ना कि ये बीच है तो बीच में 50% इधर 50% इधर, तो बीच के 68% तो हो ही गए, मतलब कि ये 34% ये 34%। अब इसके इधर 32% और इसके इधर 32%। तो अब ये समझें कि जैसे जैसे हम इस मिडिल लाइन के किनारे की तरफ बढ़ते जाएंगे माइनस की तरफ, और जैसे जैसे इस प्लस की तरफ किनारे की तरफ बढ़ते जाएंगे, दोनों ही लोग एबनॉर्मल कहे जाएंगे। आप इसको एक एग्जाम्पल से समझ लें कि एक लोग होते हैं जो बहुत ज्यादा जीनियस, बहुत ज्यादा जीनियस, मतलब एक फिल्म आपने देखी होगी रोबोट, रजनीकांत साहब की फिल्म है, और वो नाई की दुकान पर बैठा रहता है। मैं बड़े हिंदी शब्द यूज कर रहा हूं, नाई की दुकान पर बैठा है और वो पढ़ लेता है, और वो सारे के सारे लोग मुंह देखते हैं, बस आप ये कर क्या रहा है, उसने कर पढ़ लिया, डायरेक्टरी भी याद कर ली, सब याद कर लिया, मतलब क्या है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, मतलब देखते ही सब चीजें याद कर लेता है, मतलब कि वो प्लस की तरफ, मतलब बिल्कुल एक ऐसा आदमी जो प्लस की तरफ बहुत ज्यादा, मतलब बहुत ज्यादा जीनियस। और एक आदमी ऐसा है या एक बच्चा ऐसा है कि जो बिल्कुल इंटेलिजेंट की बात कर रहा हूं, वो बिल्कुल ही डल, बिल्कुल इडियट। इडियट गाली नहीं है, इडियट एक कैटेगरी है कि बिल्कुल इडियट मतलब बहुत ही कम बुद्धि का है। अब आप ये बताएं कि कुछ लोग हैं जो बहुत कम बुद्धि के हैं, कुछ लोग हैं जो बहुत अधिक बुद्धि के हैं। अब ये दोनों लोग जो किनारे के हैं ये क्या हैं? ये गिफ्टेड हैं, या इसको स्टैटिस्टिक्स में कहते हैं स्टैटिस्टिकली रेयर हैं। मतलब इस तरह के बहुत लोग बहुत कम देखने को मिलते हैं और इस तरफ भी बहुत कम देखने को मिलते हैं, बीच में सारे के सारे लोग रहते हैं। अब आप देख लें, मेरी बुद्धि, आपकी बुद्धि, आपके मदर की बुद्धि, आपके फादर की बुद्धि, सब लोग कैसे होंगे? एक जैसे होंगे, 19-20, बहुत कहेंगे तो 18-20 मान लें, लेकिन कुछ लोग होंगे जिसकी बुद्धि 1-2 होगी, कुछ लोग होंगे जिसकी बुद्धि 1-2, मैं एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूं, जिसकी बुद्धि बहुत ज्यादा होगी। तो यहां पर बात क्या है, स्टैटिस्टिकल इनफ्रीक्वेंसी। ये जो प्रिंसिपल है, ये जो क्राइटेरिया है, ये कहता है कि भाई साहब जैसे जैसे हम नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व में किनारे की तरफ बढ़ते जाते हैं या इधर किनारे की तरफ बढ़ते जाते हैं, दोनों ही किनारों पर abnormal behaviour होता है। अब आप कहेंगे साहब जीनियस कैसे एबनॉर्मल हो जाएगा, वो तो बहुत इंटेलिजेंट है। बिल्कुल सही है, लेकिन वो आपके जैसा तो नहीं है। वो आप नॉर्मल है तो नॉर्मल से कितना दूर है? कल मैंने बताया था एबनॉर्मल का मतलब नॉर्मल से बहुत दूर, नॉर्मल से परे। अब जीनियस, अब जीनियस, जीनियस मतलब लोग अपने आप को जीनियस मानते हैं, मैं उस जीनियस की बात नहीं कर रहा हूं। जीनियस मतलब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जीनियस, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, उसको पूरे दुनिया जहान की बातें याद हैं, वो पूरी दुनिया जहान की जो भी मैथमेटिक्स की प्रॉब्लम है या साइंस की प्रॉब्लम है वो सब सॉल्व कर सकता है, उसकी मैं बात कर रहा हूं। अब आप ये बताएं, वो जो आदमी है जो बिल्कुल एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, क्या वो नॉर्मल है? नहीं। स्टैटिस्टिक्स ये कहती है कि वो एबनॉर्मल है। और इधर की तरफ चलें, जो बिल्कुल इडियट है वो भी एबनॉर्मल है। तो अब आपको समझ में आ रहा होगा कि स्टैटिस्टिकल इनफ्रीक्वेंसी का प्रिंसिपल क्या कहता है नॉर्मल और abnormal behaviour के लिए। लेकिन एक तोड़ इसमें भी लोगों ने लगा दिया। तोड़ क्या लगा दिया? अब मैं एक स्टेटमेंट कर रहा हूं, बड़े ध्यान से सुनिएगा। जो लोग स्टैटिस्टिकली रेयर होते हैं, रेयर मतलब या एकदम उधर होते हैं या एकदम इधर होते हैं, जो लोग स्टैटिस्टिकली रेयर होते हैं लेकिन डिजायरेबल हैं, एक्सेप्टेड हैं, लोग उनको एक्सेप्ट कर रहे हैं, लोग उनकी इच्छा रख रहे हैं, तब क्या होगा? उनको कहते हैं कि नहीं साहब वो नॉर्मल है। बल भले ही वो स्टैटिस्टिकली रेयर हो, लेकिन एक व्यक्ति है जो स्टैटिस्टिकली रेयर है और लोग उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, तब क्या होगा? तब वो abnormal behaviour है। अब समझने का देखिए तरीका है, लेकिन एक बात ये ध्यान रखिएगा कि स्टैटिस्टिक्स ये कहती है कि जो बिल्कुल मिडिल लाइन से, मिडिल लाइन से जैसे जैसे दूर होता जाएगा वो abnormal behaviour करता जाएगा या एबनॉर्मेलिटी मानी जाएगी। ये हुआ क्राइटेरिया नंबर 1। क्या था? Criteria of statistical infrequency.
अब सेकंड क्राइटेरिया की बात करते हैं, मैं इसको मिटा देता हूं। सेकंड क्राइटेरिया है criteria of norms violation. Second criteria क्या है? Criteria of norms violation. Norms violation को आप इस तरह से कह दें कि क्राइटेरिया जो है ये जो sorry criteria of social norms violation या वायलेशन ऑफ सोशल स्टैंडर्ड्स। हर समाज ने, कल जैसे कि कल्चर की बात हो रही थी ना कि हर कल्चर ने अपने कुछ नियम तय कर रखे हैं, हर सोसाइटी ने अपने कुछ नियम तय कर रखे हैं। यदि उस नियमों पर चलते हैं, सोशली अप्रूव्ड या सोशली एक्सेप्टेड behaviour करते हैं, लोग कहते हैं भाई साहब नॉर्मल behaviour कर रहा है। लेकिन जैसे ही आपने सोसाइटी ने कहा ए और आपने कह दिया बी, देखो abnormal behaviour है। मतलब कि जो सोसाइटी कह रही है, सोसाइटी ने जिस तरह से मानक बना दिए हैं, अगर आप उनको तोड़ते हैं, आप उस रूल को, उन सिद्धांत को, उन नियमों को तोड़ते हैं जो सोसाइटी ने बना दिए हैं, और जब आप तोड़ते हैं तो सोसाइटी आपको क्या है, एक्सेप्ट नहीं करती है, आपको रिजेक्ट करती है। और वो किस लिए? क्योंकि वो ये मानकर चलती है कि नहीं भाई साहब आप abnormal behaviour कर रहे हो। क्यों? क्योंकि जैसे ही आप नॉर्म्स को तोड़ते हैं, जैसे ही आप सोसाइटी के नियमों को तोड़ते हैं, तो एक स्टेट आती है, एक फीलिंग होती है जिसे कहते हैं सोशली डिस्कम्फर्ट। क्योंकि जब आप नियमों को तोड़ते हैं तो आपको परेशानी हो या ना हो, लेकिन जो दूसरे आसपास के लोग हैं, जो समाज के लोग हैं, उनको जरूर परेशानी होती है। मैं इसको बहुत ज्यादा बताने की कोशिश नहीं करूंगा क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कहीं ना कहीं सोसाइटी के नियमों को तोड़ते हैं। वो ये सोचते हैं कि हम बहुत बड़ा भला काम कर रहे हैं, लेकिन लोगों को जो सोसाइटी में रह रहे हैं उनको कितना बड़ा नुकसान, कितना बड़ा डिस्कंफर्ट होता है, ये वो फील नहीं कर सकते। तो फिर हम क्या कहते हैं कि भाई साहब वो गलत काम कर रहा है। सीधी सीधी बात है, एंटी सोशल behaviour, असामाजिक व्यवहार जो भी व्यक्ति कर रहा है, व्यक्ति जो असामाजिक व्यवहार एंटी सोशल behaviour कर रहा है, वो मानता है कि साहब मैं तो सही कर रहा हूं, गलत क्या कर रहा हूं। लेकिन सोसाइटी अगर मान रही है कि वो नियमों को तोड़ रहा है, वो एंटी सोशल behaviour कर रहा है, मतलब कि वो abnormal behaviour कर रहा है। ये बात हो गई क्राइटेरिया नंबर टू की। अब आते हैं क्राइटेरिया नंबर थ्री पर। क्राइटेरिया नंबर थ्री की बात करते हैं तो criteria of personal distress, sorry yes distress, personal distress. यहां पे पर्सनल डिस्ट्रेस का मतलब क्या है कि जब व्यक्ति को सफरिंग होती है, जब किसी व्यक्ति को खुद को तकलीफ होती है, जब किसी व्यक्ति को मेंटल पेन होता है, जब किसी व्यक्ति को खुद मन में तकलीफ होती है और वो ये जान रहा है कि साहब मुझे ये करके तकलीफ मिल रही है, मुझे ये सोच के तकलीफ मिल रही है, और खुद भी तकलीफ में है, दूसरों को भी तकलीफ दे रहा है। अब यहां पर आप थोड़ा सा समझ लें, पर्सनल डिस्ट्रेस का मतलब क्या है? व्यक्तिगत तकलीफ। एंजाइटी का पेशेंट है, डिप्रेशन का पेशेंट है, वहां पर क्या उनको पता है कि साहब मुझे कुछ दिक्कत हो रही है। डिप्रेशन के पेशेंट को मन नहीं लग रहा है, उसको पता है। डिप्रेशन के पेशेंट को उदासी हो रही है, उसको पता है, मतलब वो खुद जान रहा है, वो खुद डॉक्टर के पास जाता है, साहब मन नहीं लग रहा है, पता नहीं क्या हो रहा है। अब जब पर्सनल डिस्ट्रेस होगा, मतलब खुद को तकलीफ होगी, इसका मतलब यह है कि कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, समझ नहीं आ रही है, हो सकता है अभी डायग्नोस नहीं हुआ है, लेकिन समझ नहीं आ रही है कि क्या प्रॉब्लम है भाई साहब, लेकिन मन नहीं लग रहा है भाई साहब, बहुत ज्यादा उदासी हो रही है भाई साहब, सुसाइडियल टेंडेंसी आ रही है, हमेशा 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 केवल और केवल खराब खराब निगेटिव निगेटिव विचार आ रहे हैं। कौन? व्यक्ति खुद कह रहा है। और जब ऐसा होगा तो परिवार वाले भी परेशान होंगे। अभी यहां पर लेकिन पर्सनल डिस्ट्रेस की बात है, उसका उस पर्सनल डिस्ट्रेस के कारण, उस पर्सनल तकलीफ के कारण खुद का एडजस्टमेंट खराब हो रहा है सोसाइटी में, प्रोफेशनल लाइफ में, घर पे, जिसको हम कहते हैं माल एडॉप्टिवनेस बढ़ रही है। तब यह माना जाएगा कि भाई साहब अब abnormal behaviour हो रहा है। क्यों? क्योंकि वो नॉर्मल नहीं है। अगर नॉर्मल से क्या मैं पढ़ा रहा हूं तो मैं परेशान हो रहा हूं क्या? आप मेरी बात सुन रहे हैं तो आप परेशान हो रहे हैं क्या? नहीं, मैं पढ़ाने से तकलीफ में आ जाऊं, मतलब मुझे एकदम स्ट्रेस हो जाए, मैं एकदम बहुत ज्यादा मैं तकलीफ में रहूं अंदर, मतलब मेंटल पेन रहे, साइकोलॉजिकल पेन रहे, और वो साइकोलॉजिकल पेन मेरे फेस पर, मेरे अपीयरेंस पर, मेरे कहीं ना कहीं जो मेरी एक्सप्रेशन है उस पर बिल्कुल दिख रहा हो, और मैं खुद कहूं अरे यार मन नहीं है, मतलब कुछ हो रहा है, दैट इज पर्सनल डिस्ट्रेस। और जब पर्सनल डिस्ट्रेस होगा तो वो abnormal behaviour का एक इंडिकेटर है। नंबर चार की बात करते हैं। अब नंबर चार की बात करें कि क्राइटेरिया ऑफ पर्सनल, अब, अब एक होता है क्राइटेरिया ऑफ डिसफंक्शन। डिसफंक्शन देखिए पर्सनल डिस्ट्रेस हो गई, अब क्राइटेरिया ऑफ डिसफंक्शन मतलब दुष्क्रिया की कसौटी। मैं इसको एक बार मिटा रहा हूं, फिर आपको थोड़ा और अच्छी तरह समझ में आएगा। नंबर एक कौन था? नंबर पहला था criteria of statistical infrequency, number दो था criteria of norms violation, number तीन था क्राइटेरिया ऑफ पर्सनल डिस्ट्रेस, और नंबर चार पर आ रहा है क्राइटेरिया ऑफ डिसफंक्शन।
और डिसफंक्शन की हिंदी होती है दुष्क्रिया। अब डिसफंक्शन मतलब कि भाई साहब फंक्शनिंग खराब हो गई है। अब यहां पर फंक्शनिंग किसकी? दिमाग की, मतलब इसके अंदर जो चीजें चल रही है उसकी। मैं यहां पर दिमाग मतलब ब्रेन की फंक्शनिंग की बात नहीं करने वाला हूं कि ब्रेन में चोट लग गई, इसकी बात नहीं करने वाला हूं। मैं ये बात करने वाला हूं कि अगर आप में इलॉजिकल, इलॉजिकल थॉट्स आने शुरू हो जाएं और इरेशनल, इरेशनल आइडियाज आ रहे हों। मैंने क्या कहा? इलॉजिकल, लॉजिकल नहीं, तर्क नहीं है भाई साहब, जो भी कुछ हो रहा है मतलब कुछ विचित्र से विचार आ रहे हैं, उन विचारों में कोई तारतम्यता नहीं है और न ही उस परिस्थिति के साथ वो विचार मैच हो रहे हैं। इलॉजिकल है, कोई लॉजिक नहीं है, इलॉजिकल। आप कभी कभी कहते हैं पता नहीं क्या क्या विचार आ रहे हैं यार। अब लेकिन अगर क्या क्या विचार आने से या इरेशनल आइडियाज आने से इन दोनों का रिजल्ट ये हो, मतलब कि इलॉजिकल थॉट्स और इरेशनल आइडिया का रिजल्ट ये हो कि आप में डिसेबिलिटी हो जाए, अयोग्यता उत्पन्न हो जाए, तब क्या होगा? अयोग्यता उत्पन्न हो गई तो लोग कहेंगे भाई साहब abnormal behaviour हो रहा है। आप इसको इस एग्जांपल से समझ लें। आपको एक आ जाए कि साहब आप ऐसा करें, आपका प्रमोशन होने वाला है, आप जॉब में हैं, आपका प्रमोशन होने वाला है और आपको मुंबई जाना है। कहां से? कन्याकुमारी से जाना है मान लिया मुंबई, लेकिन जाना क्या है कि आज शाम की अभी की फ्लाइट पकड़ना है और आपको बिल्कुल दो घंटे बाद ही आपको ज्वाइन करना है प्रमोशन पर, और बहुत अच्छा पैकेज। लेकिन इलॉजिकल थॉट्स, इरेशनल आइडियाज, और कैसे जाऊंगा, अगर हवाई जहाज नीचे गिर गया तो, हवाई जहाज में कोई क्रैश हो गया तो, मैं हवाई जहाज में बैठा और कुछ हो गया तो मर गया तो, मतलब ये आप बताएं कि क्या हवाई जहाज हर दिन क्रैश होते हैं? क्या हवाई जहाज हर दिन खराब होते हैं? नहीं, लेकिन वो केवल इसलिए नहीं बैठ रहा है कि मुझे प्रमोशन नहीं चाहिए, भले ही पांच करोड़ रुपए मिल रहे हैं, अभी लाख रुपए सैलरी, पांच करोड़, नहीं नहीं मुझे नहीं चाहिए। क्यों नहीं चाहिए? क्योंकि भाई साहब मैं मर जाऊंगा, मरना नहीं है। ट्रेन से जाऊंगा, ट्रेन से नहीं जाना है, प्लेन से जाना है, एरोप्लेन में बैठना है। अब आप ये बताएं कि ये जो इलॉजिकल थॉट उसके मन में आए, जो इरेशनल आइडियाज उसके मन में आए, उसके कारण डिसेबिलिटी डेवलप हुई या नहीं हुई? वो जा ही नहीं पाया, वो प्रमोशन ले नहीं पाया। तब आपने कहा कैसा बेवकूफ आदमी है, आपने कहा कि क्या करता है, मतलब कितना एबनॉर्मल आदमी है, हवाई जहाज में बैठने से डर रहा है। दुनिया तो कहती है हवाई जहाज में बैठना, हवाई जहाज में बैठना, लेकिन वो कहता नहीं बैठना, क्यों, गिर जाएगा।
अरे भाई साहब मरना होगा तो जमीन पे गिर के मर जाएगा, हवाई जहाज में बैठने से तो ठीक है, बैठ तो सही। नहीं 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 बैठना। क्यों? बस वही है, इलॉजिकल थॉट, इरेशनल आइडियाज, नहीं कुछ भी हो जाएगा। अब ये जो फोर कैटेगरीज की मैंने बात की, नंबर वन मैंने आपको बात की स्टैटिस्टिकल इनफ्रिक्वेंसी की, मैंने आपको बात की नॉर्म्स के वायलेशन की, मतलब कि सोशल नॉर्म्स के वायलेशन की, मैंने आपको बात की पर्सनल डिस्ट्रेस की, और नंबर चौथे पे मैंने बात की डिसफंक्शन की। ये चारों जो क्राइटेरिया वो अलग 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 तरीके की बात करते हैं। तो फिर सही क्या है भाई साहब? सही यूनिवर्सल एग्रीमेंट नहीं है कि डिसफंक्शनिंग जिसमें होगी वो abnormal behaviour कर रहा है, जो नॉर्म्स को तोड़ रहा है वो abnormal behaviour कर रहा है। नहीं, परिस्थिति परिस्थिति, सिचुएशन, कल्चर, सोसाइटी, जगह, खुद व्यक्ति की कुछ पर्सनल जो कुछ उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स है, इन सबको देखकर डिसाइड करना पड़ता है। अरे हवाई जहाज में नहीं बैठ रहा, अब नॉर्मल है। देखिए एक क्राइटेरिया है, आपको समझना है, लेकिन आपको यह ध्यान रखना है कि नहीं, इसके बाद भी बहुत सारी चीजें हैं एबनॉर्मल और normal behaviour को जज करने के लिए। लास्ट हमारा लेक्चर थोड़ा लंबा हो रहा है, लेकिन इस पूरे टॉपिक को अच्छी तरह समझाना मेरी ड्यूटी है। तो अब फोर क्राइटेरिया समझ में आ गए, अब इसको लास्ट करते हैं केवल दो से तीन मिनट में। अब इन सब बातों के बाद एक साइकोलॉजिस्ट हुए जिनका नाम है कोमर। उन्होंने 1995 में एक अप्रोच दी जिसको कहते हैं फोर डी। फोर डी। अब इन्होंने कहा चार तरीके के डी लिख लीजिए, एक दो तीन चार। तो abnormal behaviour का मतलब क्या है? जिसमें डी मतलब डेंजर हो, या डी मतलब डिस्ट्रेस हो, या डी मतलब डेविएंट behaviour हो, और डी मतलब डिसफंक्शन हो। अब फोर डी अप्रोच बाय कोमर, इन्होंने कहा कि यदि ये चार डी आपके अंदर हैं, मतलब कि आप डेंजरस behaviour कर रहे हैं अपने लिए, दूसरों के लिए। जब आप डिस्ट्रेस में हैं, खुद भी तकलीफ में हैं, दूसरों को भी तकलीफ दे रहे हैं। जब आप डेविएंट behaviour मतलब कि समाज ने जो नियम बना रखे हैं उससे आप दूर जा रहे हैं, उसको तोड़ रहे हैं। और नंबर चार डिसफंक्शन, कि भाई साहब इलॉजिकल थॉट, इलॉजिकल आइडियाज, जिसके कारण डिसेबिलिटीज आ रही हैं। यदि ये चार आप में दिखते हैं, फोर डी आप में दिखते हैं, तो फिर ये मान के चलना चाहिए कि आप में abnormal behaviour है। तो आज का टॉपिक केवल इतना ही। अब हमने दो पार्ट, मतलब हमारी फिल्म एक कल बनी थी, फिल्म का पार्ट टू आज बना है। कल भी हमने नॉर्मल abnormal behaviour को समझा था, आज भी हमने नॉर्मल abnormal behaviour को ही समझा है, लेकिन अलग-अलग तरह से समझा है। तो आज के लिए इतना ही। कल फिर मिलने वाले हैं एक नए टॉपिक के साथ, लेकिन कल एबनॉर्मल normal behaviour नहीं होगा क्योंकि ये कंप्लीट हो चुका है। Thank you, thank you very much.